Hello दोस्तों, speed education guru में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम लोग बात करेंगे दोस्तों इतिहास में mohenjodaro, चन्हूदड़ो और कालीबंगन के बारे में बात करेंगे। उससे पहले मैं आप सभी को कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन दे दूं कि मैं दोस्तों इसलिए सारी चीज़ को यहाँ बोर्ड पर लिख करके लाया हूँ। आप सभी को लिखा हुआ चीज़ बहुत सारे बुकों में देखने को मिल जाएगा, लेकिन दोस्तों एक अच्छे तरीके, एक सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ना दूसरा बात हो जाता है। इसलिए मैं दोस्तों लिख करके लाया हूँ, आप सभी के लिए देख सकते हैं। और लाइन बाय लाइन दोस्तों एक एक पॉइंट पर बात किया जाएगा। आप सभी मैं बता दूं, इतिहास यानी कि हिस्ट्री, इसको बात करें तो इसको तीन भागों में बांटा गया है। इसको तीन भागों में बांटा गया है, प्राग ऐतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। इसे तीन भागों में विभाजित किया गया है, प्राग ऐतिहासिक काल और आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। हमने दो वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं जो कि प्लेलिस्ट में है, जाकर के देख सकते हैं। वहाँ पर मैंने बताया है कि जो जो प्राग ऐतिहासिक काल होता है, यहाँ पर जो प्राग ऐतिहासिक काल दिखाई दे रहा है, इसको प्राग ऐतिहासिक काल उस काल को कहा जाता है जिस काल में जो आदि मानव थे वो पढ़ना लिखना नहीं जानते थे, वो इतना भी नहीं जानते थे कि पढ़ना लिखना है या कुछ भी नहीं। वहाँ पर कुछ ऐसा साक्ष्य नहीं मिला था जिससे आपसे बता सके कि वहाँ पर पढ़ाई का भी कोई मान्य था। ठीक है, वहाँ पर आदि मानव थे। उसके बाद आसा पाषाण काल। पाषाण काल दोस्तों जो होता है, बहुत थोड़ा सा पाँच मिनट बस रुकिए, उसके बाद दोस्तों ये स्टार्ट करेंगे mohenjodaro, चन्हूदड़ो और कालीबंगन। थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आपसे को दे दूं मैं कि जो पाषाण काल होता है, पाषाण काल उसको इसलिए बोला गया क्योंकि दोस्तों वहां पर पत्थर से बने हुए औजारों का प्रयोग किया जाता था पाषाण काल में। ठीक है, पाषाण काल को उसके बाद आता है पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल और ताम्र पाषाण काल। तो पूरा पाषाण काल में दोस्तों आपसे का बहुत सारी चीज़ों का खोज हुआ, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। ठीक है, वो तो मैंने ऑलरेडी पढ़ा चुका है, अगर आप देखना चाहते हैं तो जाकर के देख सकते हैं। उसके बाद आता है आद्य ऐतिहासिक काल, और आद्य ऐतिहासिक काल के बारे में ने हमने भी बात कर चुका है, जिसमें सिंधु सभ्यता के बारे में बात किए हम। उसके बाद आता है दोस्तों सिंधु सभ्यता के बाद आया था हड़प्पा सभ्यता, जिसका खोज दयाराम साहनी ने उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में किया था। और उसी के बाद आता है दोस्तों mohenjodaro. अब बात करेंगे mohenjodaro के बारे में। तो mohenjodaro पर जान लीजिए कि ये सिंधु नदी के किनारे है। एक एक पॉइंट पर दोस्तों मैंने बोला कि बात करते हुए चलेंगे, घबराने वाली बात नहीं है। ठीक है, mohenjodaro सिंधु नदी के किनारे ही एक पॉइंट बन गया। ऐसे ऐसे छोटे छोटे प्रश्न आपसे के एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो पहला जो क्वेश्चन हुआ कि जो mohenjodaro है वो किस नदी के तट पर है, तो वो आ, कौन सा नदी, तो सिंधु नदी के तट पर है। अगला है, इसकी खुदाई 1921 में राखल दास बनर्जी ने किया था। अब देखिए, जो mohenjodaro है दोस्तों, इसकी जो खोज था, इसकी जो खुदाई की पहली बार 1931 ईस्वी में राखल दास बनर्जी के द्वारा इसका दोस्तों क्या हुआ था, खोज हुआ था, यानी कि खुदाई किया गया था, ठीक है। अब दोस्तों बात करें ये कहाँ पर है आखिर, तो ये पाकिस्तान जिला लरकाना, यानी कि पाकिस्तान में एक जिला है दोस्तों लरकाना, वहां पर ये क्या है दोस्तों स्थित है। सिंधु नदी की बात करें दोस्तों तो सिंधु नदी आपको पता होगा कि अगर ये भारत का नक्शा हो गया दोस्तों, यहाँ पर भारत का नक्शा हो गया, तो अगर ये दोस्तों भारत का नक्शा हो गया तो यहाँ से सिंधु नदी बहती है दोस्तों, ये पाकिस्तान हो गया। और यहाँ से जो सिंधु नदी बहती है उसी नदी के तट पर दोस्तों mohenjodaro है, और mohenjodaro जो है उस पाकिस्तान के लरकाना जिला में स्थित है। ऐसे भी छोटे-छोटे प्रश्न अगर गहराई से पूछे तो पूछ लिया जाता है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद बात करें अगला पॉइंट जो है, ये सिंधु सभ्यता की सबसे बड़ी शहर थी, यानी कि दोस्तों एक हड़प्पा सभ्यता भी थी, वहां पर भी वो शहर था, लेकिन ये सबसे बड़ा शहर माना गया क्योंकि mohenjodaro सबसे बड़ा था दोस्तों, ठीक है। उसके बाद आगे बात करते हैं, यहाँ पर मृतकों का बहुत बड़ा टीला मिला, यानी कि दोस्तों इससे ये पता चलता है, इससे ये साक्ष्य पता चलता है कि यहाँ पर मृतकों यानी कि मरे हुए जीव जंतुओं का और मनुष्य का बहुत बड़ा टीला मिला दोस्तों, जिससे ये पता चलता है कि वहाँ पर दोस्तों क्या हुए थे, लोग दफनाए नहीं गए थे, ऊपर ही भीग गए थे और बहुत बड़ा मतलब कि टीला मारा था मृतकों का, ठीक है। अब दोस्तों वहाँ पर जब खुदाई हो रहा था, ओबी सी बात है कहीं भी खुदाई होगा तो कुछ ना कुछ चीज़ जरूर मिलेगा। और जब राखल दास बनर्जी ने 1931 ईस्वी में mohenjodaro की जब खुदाई कर रहे थे तो उस समय उनको बहुत सारी चीज़ों से मुलाकात हुई दोस्तों, रूबरू हुए, यानी कौन कौन सी चीज़ मिली मैं अभी आप सबको बता रहा हूँ। पहली बार दोस्तों पुरोहित आवास मिला। पुरोहित आवास कहने का मतलब दोस्तों यानी कि आवास माने कि रहने वाला जो घर होता है दोस्तों, पुरोहित आवास मिला। उसके बाद स्नानगार मिला, सबसे बड़ा स्नानगार, स्नानगार यानी बहुत बड़ा था दोस्तों, यानी कि mohenjodaro बहुत बड़े मतलब कि हस्ती था, वहां पर बहुत बड़ा स्नानगार मिला, ठीक है। उसके बाद बात करें घर में कुआं मिला। घर में कुआं, घर में कुआं मिलने का मतलब ये हो जाता है दोस्तों, जैसे पहले अभी तो कुआं नहीं इस्तेमाल हो रहा था, अब कहाँ, अब तो चंपा का लगे सारे चीज़ आ गए, मोटर वोटर सब। लेकिन पहले के दोस्तों पहले क्या होते थे, कुआं मतलब कुआं से पानी निकाला जाता था। अभी भी कहीं कहीं जगह पर कुआं में कुआं से पानी यूज किया जाता है, ठीक है। तो वहाँ पर घर में कुआं भी मिला, कहाँ पर दोस्तों, तो mohenjodaro में। सबसे चौड़ी सड़क और पशुपति शिव जी के मूर्ति मिला। देखिए वहां पर क्या हुआ दोस्तों कि वहां पर जो वहां की जो सड़कें थी, mohenjodaro की जो सड़कें थी वो बहुत बड़ी चौड़ी थी दोस्तों, वो चौड़ा बहुत था, ठीक है। और वहां पर पशुपति शिव जी के मूर्ति मिले, ठीक है।
उसके बाद बात करें स्नानागार मिला। अन्नागार, अन्नागार दोस्तों आप सभी का mohenjodaro में भी मिला था, सॉरी हाँ, हड़प्पा सभ्यता में भी मिला था, लेकिन जितना बड़ा mohenjodaro का आ, आ, ये अन्नागार था उतना बड़ा हड़प्पा सभ्यता का नहीं था। तो ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो डाउट मत होना। सबसे बड़ा पूछे तो इसका mohenjodaro का होगा और सबसे छोटा पूछे तो हड़प्पा सभ्यता का हो जाएगा, ठीक है। mohenjodaro में दोस्तों सूती वस्त्र मिले और कांसे की नर्तकी मिली, यानी कि इससे ये पता चलता है कि वहाँ के जो राजे थे वो मतलब कि नाच देखा करते थे, तभी तो नर्तकी का दोस्तों वहाँ पर मूर्ति मिला, तो नाच वोच मतलब कि बैंड बाजा अपन जो भी था होता था उसमें, ठीक है, मौज मस्ती के लिए, ठीक है। और वहाँ पर सूती वस्त्र मिले, ठीक है, सूती वस्त्र भी मिले। और कपास की तो दोस्तों पहली बार साक्ष्य जो मिला था वो कहाँ पर मिला था, सिंधु सभ्यता में मिला था, जो कि व्यापार के रूप में। अब ये हो गया आप सभी का mohenjodaro. तो mohenjodaro का एक बार और इसको रिविजन कर लेते हैं। देखिए mohenjodaro के बारे में बात करूँ तो mohenjodaro दोस्तों देखिएगा, ध्यान से सुनते रहिएगा। mohenjodaro सिंधु, सिंधु नदी के तट पर है, पहला पॉइंट। mohenjodaro का खोज 1931 ईस्वी में राखल दास बनर्जी के द्वारा खुदाई चालू किया गया था। इसको ये पाकिस्तान के लरकाना जिला में स्थित है। यहाँ पर आप सभी को स्नानागार मिला, मृतकों का टीला मिला। उसके बाद बात करें दोस्तों आ, क्या मिला, उसके बाद बात करें दोस्तों आप सभी नर्तकी मिली। उसके बाद आप सभी का बड़ा स्नानागार मिला। उसके बाद बात करें सबसे चौड़ी सड़क मिली। उसके बाद सूती वस्त्र मिला, घर में कुआं देखने को मिला। तो ये सारे चीज़ कहाँ पर मिले थे, mohenjodaro में मिले थे, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों अब चन्हूदड़ो। mohenjodaro के बाद आता है दोस्तों चन्हूदड़ो। चन्हूदड़ो में भी बहुत सारी चीज़ देखने को मिले थे, जैसे कि आपसे लिपस्टिक, माने कि मतलब कि लिपस्टिक कहने का मतलब मतलब महिलाओं से जुड़ी हुई चीज़ों का यहाँ पर मिले थे। इससे ये पता चलता है दोस्तों कि वहाँ पर महिला मतलब कि मतलब कि महिलाओं का साक्ष्य मिला था। देखिए क्या क्या। अब दोस्तों बात करते हैं चन्हूदड़ो की। तो चन्हूदड़ो जो था, यहाँ पर चन्हूदड़ो में दोस्तों आप सभी को इसकी खुदाई 1931 ईस्वी में गोपाल, गोपाल मजू, मजुमदार पाकिस्तान सिंधु नदी। mohenjodaro की जो खुदाई थी दोस्तों 1931 ईस्वी में, 1921 ईस्वी में स्टार्ट किया गया था। 1921 में mohenjodaro की जो खुदाई थी दोस्तों 1921 ईस्वी में स्टार्ट किया गया था। लिखे थे लेकिन थोड़ा माइंड इधर उधर हो गया दोस्तों, तो इसलिए डाउट हो गया, ठीक है ना। तो उसमें कोई दिक्कत वाला बात नहीं, हम लिख दिए थे पहले भी, यहाँ पर देख सकते हैं मैंने क्या किया था दोस्तों, लिख दिया था, लेकिन मैं बोल रहा था 1931, लिखा था 1921 सही, लेकिन बोल रहा था मैं गलती, ठीक है। तो ये बात करें चन्हूदड़ो की, तो चन्हूदड़ो इसकी खुदाई 1931 ईस्वी में गोपाल जी के द्वारा आरंभ किया गया था। ये पाकिस्तान के, पाकिस्तान में सिंधु नदी के किनारे। ये जितने भी दोस्तों है, ये हो गया mohenjodaro, हड़प्पा, सिंधु, ये सारे कितने हैं, सिंधु नदी के किनारे और पाकिस्तान में है, ठीक है।
यहाँ पर दोस्तों बात करें, यहाँ पर मेकअप का सामग्री मिला। मेकअप की बात करें दोस्तों तो आप सभी मेकअप के बारे में जानते होंगे। मेकअप जो मतलब कि लड़कियां लगाती, महिलाएं जो लगाती, वो मेकअप का सामान यहाँ पर मिला था चन्हूदड़ो में, ठीक है ना। तो मेकअप मिला था लगाने वाला। उसके बाद बात करें दोस्तों लिपस्टिक मिला था, ठीक है। लिपस्टिक के बाद दोस्तों शीशा मिला था, जो मतलब कि महिलाओं से मिलने वाले वो सारे यूज जो महिलाएं करती है वो सारे चीज़ यहाँ पर देखने को मिले थे, ठीक है। जैसे मेकअप, लिपस्टिक, शीशा, अलकरित ईंट, अलकरित ईंट मिला था, गुड़िया खेलने वाला मिला था, सुई जो कि कपड़ा सिलने वाला होता है ना, आप सभी को पता होगा, ठीक है, कपड़ा सिलने वाला सुई, मनका मिला था और बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ता मिला था। यानी कि दोस्तों वहां पर क्या मिला, यहाँ पर बिल्ली और कुत्ते का ऐसा पैर जो होता है ना, तो वो मिला था, वो देखने को मिला था। तो इससे ये पता लग रहा था कि ये बिल्ली हो गई और जो इसका पीछा कर रहा है दोस्तों ये क्या हो गया, कुत्ता हो गया। तो बिल्ली और कुत्ता का पैर देखने का मतलब वहां पर लोग निकाले कि, कि बिल्ली के पीछा करते हुए क्या मिला था दोस्तों, कुत्ता मिला था और लिपस्टिक भी मिला था और यहाँ पर मेकअप का सामान भी मिला था। आपसे इस बात को ध्यान दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों कालीबंगन की। कालीबंगा, कालीबंगा इसका अर्थ, कालीबंगा का अर्थ क्या होता है? तो कालीबंगा का जो अर्थ होता है वो काली मिट्टी का चूड़ी होता है। काली मिट्टी का चूड़ी कालीबंगा का अर्थ होता है। यह अलकरित, अलकृत ईंट, चूड़ी, जूता हुआ खेत, हल एवं हवा, हवन कुंड मिला। यानी कालीबंगन में दोस्तों हवन कुंड मिला, जिससे ये पता चलता है हवन कुंड तो पूजा के लिए इस्तेमाल होता है, वो तो ओबीसी बात है। तो इससे ये साक्ष्य मिलता है कि जो कालीबंगा है यहाँ पर हवन होता था, मतलब पूजा होता था, ओबीसी बात है। तो यहाँ पर दोस्तों पूजा पाठ होता था। और यहाँ पर हल मिले थे, जिससे ये पता चलता है कि खेती के लिए हल, मतलब हल तो खेती में काम आएगा ना जी, जो बैल के पाछे बांध करके ले जाते हैं खेती के लिए। जोता हुआ भी खेत मिला तो बोया हुआ खेत मिला होगा। यह राजस्थान में सरस्वती नदी के किनारे है। ये दोस्तों राजस्थान में हो गया। ये जो कालीबंगा है ये राजस्थान में सरस्वती नदी के किनारे। क्या दोस्तों इतनी सी सारी बात आपसे को डाउट क्लियर हो गया? एक बार मैं फिर रिवीजन करवाऊंगा शुरू से अंत तक, शुरू से अंत तक। पहले दोस्तों मैं बात करूंगा इतिहास। इतिहास के पिता हेरोडोटस को कहा जाता है। इतिहास का पिता हेरोडोटस को कहा जाता है। इतिहास के पिता हेरोडोटस को कहा जाता है। अतीत के अध्ययन को, अतीत के अध्ययन को इतिहास कहा जाता है। अतीत के अध्ययन को इतिहास कहा जाता है। इतिहास को दोस्तों तीन भागों में बांटा गया है, प्राग ऐतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, जो कि दोस्तों आप सभी को बुक में बस खाली ऐतिहासिक काल ही देखने को मिलते हैं। लेकिन दोस्तों प्राग ऐतिहासिक काल में बात करें तो इसमें प्राग ऐतिहासिक काल उस काल को बोला गया जिस काल में मानव सिर्फ खाना जानता था और कुछ नहीं जानता था। सिर्फ खाने का मतलब था जो आदि मानव थे, ठीक है, तो वहाँ पर पढ़ाई लिखाई का कोई मतलब नहीं था दोस्तों, ऐसा कुछ साक्ष्य नहीं मिला जिससे ये पता चल सके कि वहाँ के लोग पढ़ते भी थे। समझ में आया? समझ में आ रहा है कि नहीं? समझ में आना चाहिए, ठीक है। और वहाँ के लोग दोस्तों बस खाना बदोश थे। खाना बदोश कहने का मतलब कि वहाँ के लोग बस खाना जानते थे, ये नहीं जानते थे कि हम सभी को घर द्वार बनाना है, मतलब कि बेटा बेटी के लिए या मतलब कि किसी के लिए, ठीक है। तो वहाँ के लोग कुछ बचाना नहीं जानते थे, बस खाना जानते थे, मतलब कि सर सब भूखे थे, ठीक है, बस अपना जीवन यापन करते थे बस और कुछ नहीं। उसके बाद आया दोस्तों पाषाण काल। पाषाण काल दोस्तों इसको स्टोन पीरियड भी बोला जाता है। उस स्टोन पीरियड में दोस्तों पत्थर से बने हुए औजारों का उपयोग करते थे जो आदि मानव थे। पहले तो लोहा न थी न तांबा था, मैंने कोई भी धातु नहीं था, तो वो लोग क्या करते थे, पत्थर के अगर देखेंगे आप सभी, पत्थर अगर ले लेंगे आप, अगर चोक पत्थर कर देंगे उसको आप ये रगड़ रगड़ के, तो वो दोस्तों किसी भी चीज़ पर काटने का काम आ सकता है, ठीक है। अभी भी अगर करेंगे तो आ सकता है, लेकिन ठीक है। उसके बाद नवपाषाण काल आया। नवपाषाण काल दोस्तों 25 लाख से लेकर के 12,000 तक चला था, जिसमें नवपाषाण काल में दोस्तों वहाँ पर भी कुछ पढ़े लिखने के वहाँ पर साक्ष्य नहीं मिला। पाषाण नवपाषाण काल की बात करें, मध्य पाषाण काल और उसके बाद आता है दोस्तों नवपाषाण काल, ठीक है। पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल। नवपाषाण में दोस्तों आप सभी को वहाँ पर तांबा मिला था और उस वहाँ पर दोस्तों क्या मिला था आप सभी को मैं बता दूं, वहाँ पर बहुत सारी चीज़ों का दोस्तों खोज हुआ, जैसे आग का खोज भी हो गया था। उसके बाद बात करें दोस्तों आप सभी को वहाँ पर वहाँ पर तांबा मिला था, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ों का दोस्तों क्या हुआ था, खोज हो गया था। उसके बाद आता है, आता है दोस्तों सिंधु सभ्यता। सिंधु सभ्यता का सिंधु नाम सिंधु सभ्यता इसलिए रखा गया क्योंकि वो सिंधु नदी के किनारे बसा हुआ है। और हड़प्पा सभ्यता भी क्यों कहा जाता है, क्योंकि पहली बार 1921 में दयाराम साहनी जी के द्वारा हड़प्पा सभ्यता से ही स्टार्ट किया गया था खुदाई, ठीक है। अब मैं बताऊं सिंधु सभ्यता के बारे में, तो सिंधु सभ्यता की जो सड़कें थी वो पूरब से पश्चिम की ओर खुलती थी, क्योंकि वहाँ के लोग इतने दिमागी थे कि पूर्व से पश्चिम अगर अपना द्वार सॉरी मतलब कि रोड खोलेंगे तो पूर्व से या पश्चिम से आने वाली जो हवा होगी वो हमारे रोड के धूल गर्दे या कुछ भी हो उसको साफ कर देगी। वहाँ के जो घर थे वो पक्की ईंट के बने हुए थे, पक्की ईंट के बने हुए थे और वहाँ के जो सड़कें थी एक दूसरे को समकोण काटती थी, ठीक है। उसके बाद हमने बात किया था हड़प्पा सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता का खोज दोस्तों 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था। उसमें भी बहुत सारी चीज़ों का खोज हुआ था, जिसमें कि स्नानागार था, वहाँ पर मृतकों का टीला भी मिला था, वहाँ पर लकड़ी का ताबूत मिला था, लकड़ी का ओखली मिला था। वहाँ पर बात करें आप सभी को हड़प्पा सभ्यता में दोस्तों वहां पर अन्नागार मिला था, लेकिन सबसे छोटा अन्नागार मिला था, ठीक है। वहां की सड़कें ज़्यादा चौड़ी नहीं थी दोस्तों, लेकिन वो त्रिभुजाकार था सिंधु सभ्यता, ठीक है। तो आप सभी को दोस्तों इतना बात आज पढ़ें, कल हम लोग बात करेंगे दोस्तों ऐतिहासिक काल के बारे में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। वीडियो कैसा लगा एंड में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगता है please channel subscribe, bell icon को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसा हर एक इंपॉर्टेंट वीडियो आप तक सबसे जल्द पहुंचे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।